राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आप सभी को मेरे इस YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। मेरे प्यारे बच्चों, पिछले दो वीडियो में मैंने आपको, या तीन वीडियो कहो तो मैंने आपको रंगों के सिद्धांत के बारे में चर्चा किया है। किया है नहीं किया है? किया है ना? तो पहला सिद्धांत मैंने आपको भौतिक शास्त्रीय सिद्धांत, रंग सिद्धांत बताया है, और दूसरा मैंने आपको बताया था कौन सी रंगकणीय सिद्धांत। आज मैं आपको तीसरा सिद्धांत बताती हूँ, मनोवैज्ञानिक सिद्धांत। पिछले दो सिद्धांतों पर मैं कोई चर्चा नहीं करूंगी। आज का ये तीसरा जो हमारा वीडियो है वो है मनोवैज्ञानिक सिद्धांत पर। मनोवैज्ञानिक सिद्धांत क्यों बना है, कैसे बना है, इस पर अगर जरा गौर करोगे, दिमाग लगाओगे तो लगेगा कि रंगों का मानव जीवन पर जो गहरा प्रभाव पड़ता है। कुछ रंग हमारे जहाँ अवसाद उत्पन्न करते हैं, खिन्नता उत्पन्न करते हैं, वहीं कुछ रंग हमारे एक्साइटमेंट उत्पन्न करते हैं, उत्तेजना उत्पन्न करते हैं, बेचैनी उत्पन्न करते हैं, और कुछ रंग हमें शांति देते हैं, विश्राम देते हैं, आराम का द्योतक होते हैं। तो रंगों से कई तरह के बीमारियों को भी ठीक किया जा सकता है, ऐसा मनोवैज्ञानिक लोगों का मानना है। कई सारे ऐसे जो बीमारी होती है जिसका रंगों के साथ गहरा संबंध होता है और हम उस रंग का प्रयोग करके कई सारी बीमारियों पर हम काबू पा सकते हैं। आप खुद भी देखोगे, जब आपका मन प्रसन्न रहता है तो आप बहुत अच्छे कपड़े पहनते हो, घर में सबसे सुंदर कपड़ा होता है उसको आप पहनते हो। लेकिन अगर आपका मन खिन्न रहता है, आप अवसाद में रहते हो, तो आप बहुत चटक रंग के कपड़े नहीं पहनते। आप कोई सा भी ड्रेस जो आपके सामान्य से लगते हैं उसको उसी को पहन लेते हो कि क्या करना ज़्यादा पहन के। लेकिन वही शादी विवाह पार्टी में आप जाते हो तो आप कैसा कलर पहनते हो आपको पूरा ज्ञात है। आप रंग बिरंगे कपड़े पहनते हो और ऐसा कपड़े पहनते हो जिससे कि आपकी अंदर की भावना खिल करके बाहर आती है। आपके जो परिधान होते हैं, परिधानों में जो रंग होते हैं, ये आपके विचार के द्योतक होते हैं। विचारों के भी, क्योंकि संवेग से प्रभावित होता है आपका रंग, संवेगों को प्रभावित करता है, इमोशंस को हमारा प्रभावित करता है। इसीलिए कोई व्यक्ति जब दुख में होता है, गहरे दुख में होता है, तो ऐसे कलर पहनता है जिससे उसको ज़्यादा मतलब नहीं रहता है। देखते हो नहीं, गांव में भी ब्लू कलर पहन लिया तो ब्लैक कलर पहन लिया, शोक का प्रतीक होता है कि मेरा मन खिन्न है, मैं इससे ज़्यादा अच्छा कपड़ा नहीं पहन सकती हूँ। और वहीं पर न्यूली मैरिड जो महिलाएं होती हैं, है ना, उन उनका भी देखो ड्रेस कितना बढ़िया रहता है, वो तो बढ़िया है ना, पीला रंग, नारंगी रंग, लाल रंग, चटक लाल रंगों का उपयोग करती हैं। वैसे आजकल जो फैशन बदला है तो मैं देखती हूँ, जब जाती हूँ कहीं शादी विवाह पार्टी में, तो जो न्यूली मैरिड लड़कियाँ होती हैं वह भी ग्रे colour, तो ब्लैक कलर, तो नेवी ब्लू कलर, ऐसे कलर के मैक्सी, गाउन या साड़ियाँ पहनती हैं। तो चलो ये तो चलन है, फैशन है, बदलते रहता है। लेकिन जब हम रंगों के संवेगों पर प्रभाव देखेंगे, मनोवैज्ञानिक प्रभाव देखेंगे, मनोवैज्ञानिक सिद्धांत देखेंगे, तो हम ये देखते हैं कि प्राथमिक रंग चार प्रकार के होते हैं। जहां हमने भौतिक शास्त्रीय सिद्धांत में देखा था प्राथमिक रंग तीन प्रकार के होते थे, रंगकणीय सिद्धांत में प्राथमिक रंग तीन प्रकार के हैं, लेकिन मनोवैज्ञानिक सिद्धांत में प्राथमिक रंग चार प्रकार के हैं और चार ही प्रकार के आपके द्वितीय कलर हैं। अब, अब जो उन्होंने येलो और ग्रीन को अलग-अलग लिया था भौतिक शास्त्र में, मनोवैज्ञानिक सिद्धांत में इन्होंने चारों को एक साथ मिला दिया है कि रेड, ब्लू, येलो और ग्रीन, है ना, येलो, रेड, ब्लू और ग्रीन, ये चारों जो हैं वो प्राथमिक कलर है। और इन दो रंगों के मिलने से लाल और ब्लू को अगर मिलाते हैं, है ना, रेड प्लस ब्लू अगर हमने मिलाया तो हमको मिला वायलेट कलर, बैंगनी कलर हमें प्राप्त हो गया। ठीक है, इसी प्रकार से हमने रेड और येलो को मिलाया, रेड प्लस येलो को मिलाया, है ना, रेड और येलो को बराबर बराबर मात्रा में मिलाया तो हमें मिल गया नारंगी रंग, ऑरेंज कलर। क्या मिल गया हमें? ऑरेंज कलर की प्राप्ति हो गई। अब हम रेड और येलो को मिलाया, ऑरेंज मिला। येलो और ग्रीन को अगर मिलाते हैं, येलो को ग्रीन के साथ मिलाते हैं तो हमें क्या रंग मिलता है? हमें ब्लू, येलो को ग्रीन के साथ मिलाते हैं तो येलो ग्रीन मिलता है हमें, येलो ग्रीन, ये कलर की हमें प्राप्ति होती है। इसी प्रकार से हमने ब्लू और ग्रीन को मिलाया तो हमें ब्लू और ग्रीन की प्राप्ति होती है। ब्लू को हमने ग्रीन के साथ मिलाया तो हमें मिल गया ब्लू ग्रीन, बीजी। अब हम ये देखते हैं, जब हम मानव जीवन में देखते हैं कि रंगों का क्या प्रभाव पड़ता है, मनोवैज्ञानिक प्रभाव क्या पड़ता है, तो अब हम रंगों के स्वभाव को देखते हैं। तो ये देखते हैं कि जो दो रंग होते हैं वो गर्म होते हैं। लाल रंग गर्म रंग है, उष्ण रंग सर्वाधिक गर्म रंग अगर पूछा जाए एग्जामिनेशन में तो लाल रंग होता है। ऑरेंज रंग लाल के पड़ोस में है तो ये भी गर्म रंग होगा। ब्लू रंग ठंडा रंग है, वहीं पर ग्रीन रंग भी हमारा ठंडा रंग है। समझ गए बात को? तो दो रंग हमारे येलो और ऑरेंज, येलो और रेड, ये दोनों गर्म रंग है, है ना। ऑरेंज रेड के पास है तो भी गर्म रंग है, और ब्लू और ग्रीन हमारा ठंडे रंग में आते हैं। अब हम ये देखते हैं कि क्या भावनात्मक प्रभाव पड़ता है, क्या इमोशनल इफेक्ट पड़ता है रंग का। तो ये देखोगे जो हमारा लाल रंग है, लाल रंग है वो एक्साइटमेंट का प्रतीक होता है। किसका प्रतीक है वो? एक्साइटमेंट का प्रतीक है। और ज़्यादा रंग अगर मान लो कि पूरे कमरे को अपने लाल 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 रंग से रंग दिया पूरा, तो कैसा हो जाएगा? फिर चिड़चिड़ापन होगा, इससे चिड़चिड़ापन होगा। फिर क्या होगा? बेचैनी महसूस होने लगेगी। लाल रंग, जैसे कोई सी व्यक्ति का खून बह रहा है अगर शरीर से, लहू देख लेते हो तो आपको बेचैनी नहीं होने लगती है, घबराहट होने लगती है। वहीं लाल रंग के आप फूल देखते हो तो मन प्रसन्न हो जाता है, एक्साइटमेंट होता है। न्यूली मैरिड महिलाएं, है ना, वो लाल रंग की अगर गाउन में रहती हैं, लाल रंग के ड्रेस में रहती हैं, लाल रंग के लहंगे में रहती हैं, लाल रंग की साड़ी में लगती हैं तो बहुत सुंदर लगती है। लेकिन लाल रंग लहू का भी होता है, जिसको देख करके बेचैनी होने लगता है, व्यग्रता होने लगता है। तो लाल रंग किसका प्रतीक है? एक्साइटमेंट का, चिड़चिड़ापन का, व्यग्रता का, बेचैनी का। गरम, सर्वाधिक गरम रंग लाल रंग है। अब दूसरा देखते हैं हम ग्रीन रंग। ग्रीन रंग, तो ग्रीन रंग क्या है? आराम का प्रतीक होता है, ताजगी का प्रतीक होता है। इसको मिटा देती हूं मैं। ग्रीन रंग ताजगी का प्रतीक होता है, आराम का प्रतीक होता है, विश्रांति का प्रतीक होता है, है ना। ग्रीन कलर का संपन्नता का प्रतीक होता है, समृद्धि का प्रतीक होता है, शांति और सुख का प्रतीक होता है, है ना। शांति का प्रतीक है, सुख का प्रतीक है। ये कौन सा रंग है हमारा? Green colour. अब हम येलो कलर देखते हैं, तो येलो कलर भी हमारा जिंदा दिली का प्रतीक है, मेल मिलाप का प्रतीक है, वेलकम का प्रतीक है। वेलकमिंग, जब हम किसी को स्वागत करते हैं, मन से स्वागत करते हैं, तो हम पीले कलर का उपयोग करते हैं, है ना। उल्लास का प्रतीक होता है, खुशी का प्रतीक होता है, ठीक है। इसके बाद अगर आप ब्लू कलर को देखते हो तो ये शांति का प्रतीक है, शीतलता का प्रतीक है, वृहदता का प्रतीक है, बृहद, हमारा आकाश नीला है, इतना विस्तृत है, भ्रातृभाव का फैलाने वाला है। हमारा सागर है, समुद्र है, पानी को नीला कहते हैं, गगन हमारा नीला है। तो ये शांति, शीतलता, भ्रातृत्व, ब्रदरहुड है ना, इसका प्रतीक होता है और ये ठंडा रंग होता है और आरामदायकता का प्रतीक होता है। अब हम देखते हैं, ये हमारी हो गई प्राथमिक रंगों का गुण। अब सेकेंडरी कलर के जो मैंने आपको बताया था कि रेड और ब्लू को हम मिलाएंगे तो हमारा मिलेगा ऑरेंज कलर। क्या प्राप्ति होगा हमें? ऑरेंज रंग की प्राप्ति होगी। तो ऑरेंज कलर भी हमारा जो है सो आपका, आप देखते हो ना, उत्साह, जोशीला, इसका प्रतीक होता है। आप देखते हो साधु संतों को सेफ्रन कलर पहनते हैं, जोगिया रंग पहनते हैं, नारंगी रंग जैसे उसी से मिलता जुलता कलर पहनते हैं, सुंदर लगता है। तो नारंगी रंग जो होता है वो हमारा किसका प्रतीक है? आशा का। आशा, उत्साह, हिम्मत, अतिथि सत्कार, ये किसका है? ये हमारा ऑरेंज कलर का क्वालिटी है। चलो इसको मिटा देती हूँ, फिर मैं आगे बढ़ती हूँ। सेकंड कलर को, सेकेंडरी कलर को लेकर के मिटा दूँ। अगर चाहो तो इसको आप एक पिक ले लो, मैं हट जाती हूँ, पिक ले लो, ले ली। चलो अब आगे बढ़ते हैं। ये प्राथमिक कलर के मैंने गुण बताया। अब सेकेंडरी कलर का देखो कौन कौन से भावनात्मक इफेक्ट पड़ता है, तो सेकेंडरी कलर देखेंगे हम। तो मैंने क्या देखा था कि रेड को ब्लू के साथ मिलाए थे तो हमारा क्या बना था, रेड को यहाँ पर रेड है और यहाँ पर ब्लू है, तो रेड और ब्लू बना हमारा, है ना, लाल और नीला। इस पर हमने देखा तो ये रेड और ब्लू जो हमारा वायलेट कलर जो बना है रेड और ब्लू को मिलाने से, ये है ना आपके चार colour, R रेड और येलो मिलाएंगे तो हमें यहाँ पर ऑरेंज कलर मिल गया। रेड और ग्रीन मिलाएंगे तो हमारे यहाँ पर लाल और ब्लू मिलाने से हमें वायलेट कलर मिल गया। ठीक है, यही है ना। येलो और ग्रीन को मिलाएंगे तो हमारा वाईजी कलर मिल गया, और ब्लू को ग्रीन से मिलाएंगे तो बीजी कलर मिल गया। यही था हमारा। तो इनका भी इफेक्ट जो लाल जो रहेंगे, एक ठंडा रंग है ये ब्लू वाला, रेड है आपका गर्म रंग, तो दोनों के बीच का जो रंग होगा ये वायलेट कलर होगा। अब दूसरे रंगों के बारे में हम देखते हैं कि अन्य रंगों का मानव जीवन के संवेगों पर क्या प्रभाव पड़ता है। अगर हम श्वेत रंग का देखते हैं, सफ़ेद रंग का, तो श्वेत रंग होता है हमारा शांति का प्रतीक होता है। सफ़ेद कबूतर उड़ाते हैं ना, तो श्वेत जो रंग होता है हमारा शांति का प्रतीक होता है, पवित्रता का प्रतीक होता है, शुद्धता का प्रतीक होता है। और एक और है दुखद घटना, वो होता है वैधव्य। वैधव्य का प्रतीक होता है। आज तक, आज तो अब चलो जमाना बदला, लोग बदले, तो विधवाओं का जो जीवन है थोड़ा पहले की तुलना में उतना कष्टकारी नहीं रहा है। आज विधवा को पहचान भी नहीं पाओगे कि विधवा है कि नहीं। लोगों में चेंजेज आया, मानसिकता में चेंजेज आया, तो अब केवल विधवा को केवल सफ़ेद ड्रेस नहीं देते हैं पहनने के लिए, वो भी रंग बिरंगा ड्रेस पहनती है, वो भी कांच की चूड़ियों के जगह पर है ना प्लास्टिक की चूड़ियाँ पहनती हैं, मेटल की चूड़ियाँ पहनती हैं। और मैंने कई कई विधवाओं को मैंने ऐसे देखा जो मांग में क्या कहते हैं, सिंदूर तो नहीं लगाती लेकिन बिंदी लगाती हैं, पैरों में बिछिया नहीं पहनती लेकिन अन्य दूसरे ऑर्नामेंट्स वो पहनती हैं। लेकिन श्वेत को माना गया है शांति का प्रतीक, पवित्रता का प्रतीक और शुद्धता का प्रतीक, वैधव्य का प्रतीक। वहीं पर काला रंग, काला रंग आपका किसका प्रतीक हो, प्रतीक होता है? शोक का। लोग आज भी देखते हो कि जब अपनी बात मनमानी होती है, नेता नहीं मानते हैं, तो काले रंग की पट्टी लगा करके लोग खड़े हो जाते हैं या काला ड्रेस पहन लेते हैं कि हम आपकी बातों के विचारों से सहमत नहीं, आपके विचारों से सहमत नहीं, हमारी मांगे पूरी नहीं होगी, तो लोग क्या करते हैं, काला पट्टी लगा करके चले जाते हैं। तो काला रंग किसका होता है? शोक का प्रतीक होता है, उदासी का प्रतीक होता है, निराशा का प्रतीक होता है, ये काला रंग होता है। अवसाद का प्रतीक होता है कि हम दुख में हैं, हमारी मांगे आप पूरी नहीं कर रहे हो, हमारा TGT में सीटें नहीं बढ़ा रहे हो, हमारी मांगे पूरी नहीं कर रहे हो, तो हम धरना देते हैं और धरना में हम काली पट्टी लगा के बैठते हैं। तो काला रंग हमारा है अवसाद का, दुख का और शोक का प्रतीक।
अब ये भूरा रंग देखते हैं तो भूरा रंग प्रतीक होता है, ऐसे भूरा रंग गर्म होता है। भूरा रंग कैसा होता है? ब्राउन रंग, प्रकृति इसकी उष्ण होती है, गर्म होती है। और ये भूरा रंग आपका बहुत इस तरह का रंग है जिससे कि आपको बहुत अच्छा नहीं लगता है। ठीक है, ब्राउन कलर की चीज़ें अच्छी लगती हैं, बढ़िया लगता है, लेकिन बहुत आपको बहुत खुशी हुई उससे नहीं टपकती, बहुत उससे निराशा भी नहीं टपकता है ब्राउन कलर। बैंगनी रंग अगर आप देखोगे, बैंगनी रंग, तो बैंगनी रंग आपको राजसी ठाट का प्रतीक होता है। यद्यपि गृह सज्जा में बैंगनी रंगों का कम से कम उपयोग किया जाता है। बहुत समझदार होते हैं जो कलर कॉम्बिनेशन करने वाले या होम डेकोरेट करने वाले, वो बैंगनी रंगों का बहुत अच्छे तरीके से इस्तेमाल करते हैं, लेकिन संवेगात्मक प्रभाव इसका क्या पड़ता है? राजसी। ये निरुत्साह का भी प्रतीक होता है, उत्साह नहीं। लेकिन अगर किसी व्यक्ति को रंग संयोजन नहीं करना आता है और ब्लू कलर आपके बैंगनी कलर से सजा दिया तो सजावट बिल्कुल ही खराब हो जाएगी, बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगी। बैंगनी कलर। पीला हरा जो कलर होता है, पीला हरा कलर जो होता है वो आपका प्रतीक होता है प्रसन्नता का। खुश है, पीला हरा कलर का ड्रेस आप पहनी अच्छा लगेगा। तो आज मैंने आपको मानव जीवन के, मानव जीवन में रंगों का क्या प्रभाव पड़ता है, संवेगों का क्या प्रभाव पड़ता है, रंग हमें किस प्रकार से हमारे संवेगों को प्रभावित करते हैं, हमारे मन को किस प्रकार से आह्लादित करते हैं या मुझे निरुत्साह से भर देते हैं, इसका आज हमने आपको डिटेल्स चर्चा किया है रंगों के सिद्धांत पर, मनोवैज्ञानिक सिद्धांत। तो आज हमारे सिद्धांत तीनों खत्म हो गए, मनोवैज्ञानिक सिद्धांत भी खत्म हो गया, भौतिक शास्त्रीय सिद्धांत को भी मैंने पढ़ा दिया और रंगकणीय सिद्धांत को भी पढ़ा दिया। तो बच्चे, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए मुझे जाने की इजाज़त दो। और जो चीज़ आपको समझ में नहीं आता है आप कमेंट बॉक्स में लिखिए और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। हमारे बच्चे लाइक करने में, कमेंट करने में बहुत कंजूसी करते हैं, जबकि मैं आपको मन से पढ़ाती हूँ, बीमार होती हूँ तो नहीं पढ़ाती हूँ, बल्कि जैसे स्वस्थ हो जाती हूँ पुनः मैं आपके बीच उपस्थित हो जाती हूँ। पर आप लोग कमेंट करने में, लाइक करने में बहुत कंजूसी करते हो। अगर आप कंजूसी ना करो तो शायद मेरे पढ़ाने की क्षमता और बढ़े और मैं ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को अच्छी से अच्छी जानकारी दे सकती हूँ। Okay, bye.